अगर नशा करके गाड़ी चला रहे हैं तो आपको पहली स्तंबर से अपने जेब जायदा डिली करनी पड़ेगी क्योंकि मोटर वहिकल एक्ट में नए सुनसोदन के बाद नशा करके गाड़ी चलाने पर 10,000 रुपे तक का जुर्माना आदा करना पड़ेगा यही नहीं गाड़ी चलाते बक्त मोबाइल फोन सुनने पर भी 5,000 रुपे जुर्माना देना होगा दिनों दिन बढ़ रही दुर्कटनाओं पर अंकुष लगाने के लिए नए मोटर वहिकल एक्ट को पहली सितंबर से पूरी देश में लागू किया जा रहा है जिसके चलते अब बहां चलाते समय चालकों को सावधानी बरतनी होगी हमिरपूर डियस्पी ही तेश लखनपाल ने बताया कि पहली सितंबर से नए मोटर वहिकल एक्ट के तहट जुर्माना बढ़ाया जाएगा और सबसे कम जुर्माना 500 होगा जबकि सबसे जादा शराप पीकर बहां चलाने पर 10,000 रुपे होगा उन्होंने बताया कि नए मोटर वहिकल एक्ट के अनुसार सभी पुराने फाइन में बिद्धी होगी ताकि यात्यात मीमो की कड़ाई से लोग पालन कर सके आपको बता दें कि अबे तक पुराने मोटर वहिकल एक्ट के अनुसार शराब पिकर गाड़ी चलाने पर पकड़े जाने पर केवल दो से डाई हजार रुपे तक का जुरमाना अदा करना पड़ता था और मोबाइल फोन सुनने पर केवल एक हजार देकर ही चुटकारा हो जा उपवक्त हरकेश मीना की अधिक्षता में हमीर पबल में सब्टाइक्स मिक्सा बैट का आयोजिन किया गया इसमें नगर परशद शेतर में सफाई वेवस्ता सुदूर्द बनाने साइट बवीन मुद्दों पर चर्चा की गई हरकेश मीना ने कहा कि हमीर पुर शेहर में ग ब्यवसाईक परिशरों से कुड़ा कच्रा एकतर करने के लिए 10 वज़े तक कस्में निरदारित किया गया है शेहर में बारी मात्रा में कुड़ा कच्रा पैदा करने वले संस्थान वो परिशरों की पहचान कर इसके निस्तारन का भी उचित वेवस्ता की गई है उन्होंने आगरे किया कि नगर परश्चित अपने आए वो बे के अंतर को कम करने तता आए में ब्रोत्री के लिए नए कारे यूजनाएं बनाए और इसके क्रियान भईयन के लिए धोस कदम उठाए उन्होंने नगर परश्चित को निर्देश दिये कि हमिरपूर बस अड़े के समीब बनी दुकानों के आवंटन इत्यादी के बारे में दो दिनों की वीतर ब्योरा प्रश्चित करें और सडकों पर आते करमन कारियों के विरुद कड़ी कारवाई अमल में लाने के लिए सीग पूरा करें ताकि बहां टाइरिंग का करया पर प्ररण किया जाए उन्होंने कहा कि शहरी किष्टर में आवास हीं लोगों को भूमी उपलब्द करवाने के लिए ठोस कदम उठाए जाए रही हैं इसके लिए राजसोबे विबाग द्वारा परसत के साथ मिलकर कर रहा है पातर लोगों को परदान मंतरी आवास योजना के अंतगरत ग्रीन निर्माण हेतू सहाइता उपलब्द करवाई जा रही है उन्होंने उपमंटला दिकारी हमीरपूर से आगरे किया कि वे समय कि वे समय इसकी समिक्षा करें और पातर परिबारों की पहचान ताब भूमी क उपलब्दा इत्यादी के बारे में जानकारी दे बैटिक में परदान मंतरी श्रम योगी मांदन योजना रास्टी खादने शुरक्षा आधिनेम के क्रियन बेन मेला पुलिस दाना परिसर ग्रामिन सब्जी उतपात्वों के लिए बिकरी स्थल शेहर में सिस्टी वी कैमर पस्ति थे आधिनेम स्थान दे और इनकी आत्मा को शांती बरदान करें अखिल बारती विद्यारती परशद ने हिमाचिर परदेश बर में परदेश बापी अंदोलन का आगाज कर दिया है इसी कड़ी में सोलन इकाई दौरा भी धरना परदेशन किया जा रहा है धरना परदेशन के दौरान एवी बीपी द्ऌरा परदेश सरकार के खिलाब जम कर नारेवाजी की गई कारेकरताओं का कहना है कि चातर हीतों को लेकर बै किसी वी तरह का समझाता नहीं करने बाले उन्होंने कहा कि चातरों की जो भी मांगे हैं बै परदेश सरकार को तुरंत पूरी करने चाहिए एवी बीपी सोलन लिकाई के अध्यक्ष शुवम राटों ने रोज प्रक्ट करते हुए कहा कि बै पिछले काफिस में से चातर संग चुनाबों की मांग परदेश सरकार के समक्स रख रहे हैं लेकिन उनकी मांगों परना कुलपती ध्यान दे रहे हैं और नाहीं सरकार इसलिए उन्होंने अब संगर्ष का मारिक अपनाया है उन्होंने कहा कि दूसरी तरफ विद्यार्थी दूसरे बर्ष में पहुंच चुके हैं लेकिन अभी तक पहले बर्ष का परिणाम गोशित नहीं किया गया है जो सरसर गलत है तो विद्यार्थों के विश्या के साथ खिलवाड़ है इसलिए 24 गेंटे के संकेतिक हरताल पर हैं उन्होंने चेताब नहीं दी है कि अगर परदेश सरकार विद्यार्थी परषद की सभी मांगों को पूरा नहीं करती तो पूरे झाल